Hi everyone, welcome to JR Tutorials. I am your friend Rahul Jaiswal. Friends, जैसा कि आप जानते हो कि जो सोशल स्टडी का जो सब्जेक्ट होता है ये बहुत सारे लोग को हार्ड लगता है, एंड because उसका रीजन ये है क्योंकि वो टोटली थियोरेटिकल सब्जेक्ट है एंड उसमें क्या पढ़ना चाहिए ये आपको बहुत ज्यादा कंफ्यूज होता है और जो बड़े-बड़े आंसर्स होते हैं वो लर्न नहीं होते। तो बड़े आंसर्स कैसे लर्न करने हैं वो तो हम चलो आपको बहुत बार बता चुके हैं और ऑलरेडी हमने एक स्ट्रैटेजी वीडियो बनाया था कि how to learn history and geography subjects. ये मैंने एक दिन पहले ही वीडियो अपलोड किया है तो जाके देख लेना। लेकिन आज जो मैं वीडियो लेकर आया हूं ये बहुत ज्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं most important MCQs of history subject. तो सिर्फ History सब्जेक्ट का आज मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs लेकर आया हूं। 10th स्टैंडर्ड बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होने वाला है क्योंकि आप जानते हो कि आपको टोटल 3 मार्क्स के MCQs पूछते हैं, तो 3 में से 3 मार्क्स मिलवाने के लिए आज ये वीडियो बना रहा हूं। बहुत ज्यादा मेहनत लगा है दोस्तों ये वीडियो तैयार करने के लिए। वीडियो को आप लोग एंड तक देख लेना। तो सबसे पहली बात दोस्तों, इसमें हर चैप्टर का हर चैप्टर का ऑल चैप्टर जितने भी आपके चैप्टर्स है, चैप्टर नंबर 1 2 3 4 आपको नहीं है, 5 है, 6 नहीं है, 7 है, 8 है और 9 है, यानी टोटल कुल मिलाएंगे तो 9 चैप्टर में से 2 चैप्टर रिड्यूस है, टोटल 7 चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट MCQs मैंने ढूंढ के निकाले हैं। टेक्सचुअल भी है, कुछ अपने मन से भी दिया है और कुछ क्वेश्चन बैंक में से, कुल मिला के बहुत MCQs है। और आपको बता दूं सिर्फ इतना अगर पढ़ लोगे तो 3 मार्क्स आपके कंफर्म हो जाएंगे, इतना मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूं। तो क्या करना है मैं आपको बता दूं एक चीज कि इसके अलावा जो ये क्वेश्चंस मैं दे रहा हूं MCQs के सॉल्यूशंस भी दे रहा हूं, इसके अलावा और कुछ नहीं आ सकता, ये मेरी गारंटी है, और कुछ आ ही नहीं सकता। इतने में से ही पढ़ लेना, आपके MCQs इसी में से आएंगे और बाकी किसी में से नहीं आएंगे। टोटल 80 MCQs दे रहा हूं आज, बहुत बड़ी बात है दोस्तों। पूरे 7 चैप्टर्स में से कुल मिला के देखा जाए 7 से 8 चैप्टर में से कुल मिला के 80 MCQs हम अप्रॉक्सीमेटली दे रहे हैं आपको। तो आप लोगों को बस ये जो वीडियो अभी आपको मिलेगा कंटिन्यूअसली इसके आगे का, वो आपको कंटिन्यूअस एंड तक देख लेना है। हर एक चैप्टर का सीक्वेंस में, चैप्टर वाइज सीक्वेंस में, और एक एक करके MCQs, उसके चार चार ऑप्शंस और कैसे ऑप्शंस को याद करना है, कैसे आपको आंसर अपने आप आ जाएगा, वो आपको मैं टेक्निक बताने वाला हूं। तो प्रॉमिस करो एक चीज मेरे से अभी कि ये वीडियो आप पूरा देखोगे, पूरा वीडियो देख लेना। थोड़ा लंबा हो सकता है क्योंकि 80 MCQ कराना है, थोड़ा सा वीडियो लंबा है, ज्यादा बड़ा नहीं होगा, मोस्टली 25 मिनट का होगा। तो इसको आप देख लोगे, पूरा वीडियो फुल्ली देख लेना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि मेहनत लगी है दोस्तों। तो मैं चाहता हूं कि हर बच्चा 10वीं में जो होगा उस तक ये वीडियो जरूर तक पहुंचना पड़ेगा, पहुंचाना पड़ेगा। तो ये आप लोग की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी और आप लोग से मैं रिक्वेस्ट भी करूंगा, तो please share our this video to maximum people, अपने सारे फ्रेंड्स लोग को शेयर कर देना, ठीक है दोस्तों। तो अभी आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा टोटल 80 MCQs हर चैप्टर का वन बाय वन, तो ध्यान लगा के देखना। All the best.
तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हो हम लोग स्टार्ट करने वाले चैप्टर वाइज। तो chapter number 1 that is historiography development in the west, इसकी शुरुआत करेंगे। और ऐसे करते करते हर क्वेश्चंस जो है आपको डिस्प्ले किए जाएंगे और उसके आंसर्स भी हम आपको बताएंगे। तो आप लोग को बस इस चीज़ को याद कर लेना है, मेमोराइज कर लेना है। उसका आंसर कैसे आएगा, जो भी लिंक रहेगा मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, तो आप लोग बस कंटिन्यूस इसको देख लो। टोटल 80 MCQs है, बहुत ही मजेदार है। अगर आप ये पूरा कर लेते हो तो आपके History सब्जेक्ट में कोई भी MCQs आने दो आप उसका आंसर कर पाओगे, ठीक है। तो बस यही दोस्तों 10 से 15 मिनट का वीडियो आपको 2 से 3 मार्क्स ईजिली दे के जा सकता है, तो ये वीडियो को एंड तक देख लेना। तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहले आप देख पा रहे हो chapter number 1 that is historiography development in the west. तो पहला क्वेश्चन है dash was the founder of modern historiography. कभी भी याद रखना मॉडर्न हिस्टोरियोग्राफी का अगर आपको फाउंडर पूछेगा, इसका सही जवाब है दोस्तों वोल्टायर, ठीक है। तो Voltaire is the founder of modern historiography, ये आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल होगा, याद रखना। Voltaire was the founder of modern historiography. Next question के ऊपर चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन जो आपको दिख रहा है that is dash wrote the book entitled archaeology of knowledge. Archaeology of knowledge ये बुक किसने लिखा था, ठीक है। डैश रोड यानी किसने लिखा था, तो आपको याद रखना आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज कभी भी आपको दिमाग में आया तो माइकल फकॉल्ट का नाम जरूर याद आना चाहिए। देखो मैंने ऑप्शन भी टिक करके लाया हुआ है, ऑलरेडी डार्क किया हुआ है, तो आपको समझ में आ जाएगा। तो आपको बस ये मैं याद करवा रहा हूँ। बेसिकली हमारा ये वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि आपको हर चीज़ मैं याद करवाऊँ, ठीक है। फटाफट से बस इसको याद कर लो। और ये पीडीएफ जो है मैं, अ, टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा, तो हमारा टेलीग्राम जो ग्रुप है दोस्तों इसको जाके ज्वाइन कर लेना। Link is given in the description box, आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। इसमें, अ, आंसर ऑटोमेटिकली टिक किया हुआ है, जैसे कि आप देख पा रहे हो ऑप्शन जो डे है डार्क जो है वो किया हुआ है, तो आपको दिख जाएगा। तो टेलीग्राम भी जाके देख सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैं एक्सप्लेन भी कर रहा हूँ साथ साथ में, तो आपको बहुत बेनिफिशियल होने वाला है, ठीक है। तो याद रहेगा आर्कियोलॉजी ऑफ नॉलेज किसने बुक लिखा था, माइकल फोकॉल्ट ने लिखा था, याद रहना चाहिए। तीसरा क्वेश्चन क्या बोला है, the writings of dash helped in the establish the fundamentals of feminism. तो मतलब किसकी राइटिंग द्वारा, ठीक है, ये हेल्प हुआ था जो फेमिनिज्म था विमेन्स के लिए, जो फंडामेंटल्स फेमिनिज्म के लिए किया गया था वो किसके द्वारा राइटिंग्स के लिखा गया था। तो चार ऑप्शन है हमारे सामने, फ्रेडरिच है, एलिजाबेथ है, दुर्गावती और सिमोनो डे बिहेवियर है। तो इसका सही जवाब है सिमोनो डे बिहेवियर, याद रखना। फेमिनिज्म की जब भी बात आई तो ये सिमोनो डे बिहेवियर आपको याद रखना है नाम। फेमिनिज्म का बात आया सिमोनो डे बिहेवियर, क्योंकि आपके सामने MCQs में से ऑप्शन पूछेंगे एग्जाम में, तो ऑप्शंस को ही देख के आपको आंसर याद आना चाहिए, ठीक है। अब देखो चौथा question, in 1737 CE the dash was the founded in Germany. Germany में 1737 में क्या फाउंड हुआ था, याद रखना गॉटिंजन यूनिवर्सिटी। गॉटिंजन यूनिवर्सिटी जो है 1737 में Germany, Germany G for Germany, G for Gottingen, ऐसे याद रख लो। गॉटिंजन यूनिवर्सिटी जर्मनी में पाया जाता है, ये याद रख लेना, ठीक है। Next question, according to dash human history is the history of class struggle. किसके द्वारा बताई गई थी कि ह्यूमन हिस्ट्री जो है ये अलग-अलग क्लास के स्ट्रगल किया गया था। हिस्ट्री ऑफ क्लास स्ट्रगल ये वर्ड दिखा, कार्ल मार्क्स को याद करो, Karl Marx was the great historian, इसको याद कर लेना। ह्यूमन हिस्ट्री जब भी कोई MCQs में दिखेगा, ह्यूमन हिस्ट्री कोरिलेशन में दिखेगा, तो आपको कार्ल मार्क्स ये इंसान याद आने चाहिए, ठीक है। चलो Next question, in twenty century a new school of historiography arose in France which is known as dash. ठीक है, ट्वेंटी सेंचुरी में हिस्टोरियोग्राफी का एक नया स्कूल खुला था फ्रांस में, तो कौन सा था वो? तो याद रखना फ्रांस का जब भी नाम आया तो देखो फ्रांस का नाम होता है अन्ना, एनालिस स्कूल, यानी कि थोड़ा साउंड अलग कर रहा है ना एनालिस, तो ये याद रखना फ्रांस जब भी जिक्र हुआ, स्कूल और फ्रांस का जिक्र हुआ तो एनालिस ये वर्ड आपको याद रखना है, तो एनालिस स्कूल। ठीक है, ऑप्शन देख लो बहुत सारे हैं, वोल्टायर है, फ्रेंच है, आर्कियोलॉजिकल स्कूल है, लेकिन इस पे आपको एनालिस जो स्कूल है वो याद रखना है। ठीक है, ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे आ जाएगा हमारा सातवां क्वेश्चन इस चैप्टर का, जो कि है dash a treatise written by him is the most referred book all over the world. किसके द्वारा लिखी गई थी ये treatise written by him, referred book पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा ट्रीटीज, ये ट्रीटीज वर्ड याद रख लो, और ट्रीटीज जब भी दिखेगा आपको referred book all over the world में दिखेगा तो दास कैपिटल याद रखना। ठीक है, दास कैपिटल ए ट्रीटीज, ये एक ट्रीटीज थी जो कि लिखा गया था, जो ही सबसे ज्यादा रेफर्ड बुक है पूरी दुनिया के अंदर। ठीक है, आठवां सवाल, आठवां एमसीक्यू इस चैप्टर का, the method of analysis which is based on the opposites. हमेशा याद रखना अपोजिट ये वर्ड अगर आया, कौन सा मेथड है एनालिसिस करता है अपोजिट्स का, तो वो होता है डायलेक्टिक्स। क्या होता है? डायलेक्टिक्स। आप याद रखना, लोग एंटीथेसिस में कंफ्यूज होते हैं क्योंकि एंटीथेसिस का एक्चुअल में मीनिंग अपोजिट ही होता है, याद रखना, लेकिन ये आंसर नहीं है, ये हमारा आंसर है डायलेक्टिक्स। तो dialectics is the correct answer जिसमें आपका एनालिसिस करवाया जाता है। तो method of analysis is of opposite is known as dialectics, ये चीज याद रखना। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे जाते हैं। The writing of critical historical narrative is known as, मतलब अगर हम क्रि-, कोई क्रिटिकल हिस्टोरिकल नैरेटिव लिखते हैं तो उसकी राइटिंग को हिस्टोरियोग्राफी कहा रा-, जाता है, याद रखना। हम लोग दो दो चैप्टर पढ़ चुके हैं हिस्टोरियोग्राफी का, पहला चैप्टर दूसरा चैप्टर जो है हिस्टोरियोग्राफी ही है, तो आपको याद रखना है क्रिटिकल हिस्टोरिकल नैरेटिव जब भी आएगा तो वो रहेगा हिस्टोरियोग्राफी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, आखिरी क्वेश्चन इस चैप्टर का, जिसका नाम है दोस्तों the tradition of recording historical events can be trace back to Sumer civilization in dash. तो याद रखना रिकॉर्डिंग हिस्टोरिकल इवेंट कभी भी दिमाग में छपा, ये वर्ड याद रख लो, रिकॉर्डिंग हिस्टोरिकल इवेंट अगर कभी भी दिमाग में आएगा तो ये समर सिविलाइजेशन में मीजोपोटामिया आता है, वाज द अर्लीएस्ट सिटी, आपको याद रखना है। ठीक है, मीजोपोटामिया पहला समर सिविलाइजेशन बोल सकते हो, हिस्टोरिकल इवेंट मीजोपोटामिया याद रहेगा। Tradition of recording historical event Sumer civilization में मीजोपोटामिया। ये था हमारा पहला चैप्टर दोस्तों, समझ में आ गया। पहला चैप्टर बहुत इजी था। तो टोटल हमने ऐसे 10 MCQs दिए पहले चैप्टर में से, जो आपको बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 10 में से कोई एक तो डेफिनेटली पूछेगा ही पूछेगा। अब ये 10 का 10 एकदम दिमाग में बिठा लो, कोई तरीक मतलब परेशानी नहीं होगी। और ये MCQs अगर आप याद रखोगे ना तो आपको ये अदर क्वेश्चंस में भी हेल्प करेगा, जैसे कि कुछ कोरिलेशन वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, फ्लो चार्ट्स वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, वन सेंटेंस वाले क्वेश्चन आ जाते हैं, इसमें भी आपको हेल्प करेगा। इसीलिए ये आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं ये चाहूंगा आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये वीडियो को जितना हो सके दोस्तों शेयर करो, अभी से शेयर हो। ये वीडियो देख रहे हो, देखते देखते ही शेयर का बटन दबा दो दोस्तों, नीचे आपको दिख रहा होगा शेयर का बटन दबाओ और अपने सारे फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, ग्रुप्स जो भी होंगे उसमें शेयर करो, बोलो ये सिर्फ ये वीडियो देख लोगे ना पूरा टोटल 80 क्वेश्चंस लेकर आया हूं 10 चैप्टर में से, मतलब जो भी आपके चैप्टर्स है 4 एंड 6 को छोड़ के आपके सिलेबस में जो भी आने वाले हैं बोर्ड एग्जाम में, ये आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाले हैं। तो प्लीज शेयर कर देना, उनको बोलो अच्छे से देख लो, पूरा नॉलेज आ जाएगा।
Second chapter historiography Indian tradition का, तो यहाँ पे अगर हम बात करें ये चैप्टर में तो सबसे पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, Who was the first director general of the Archaeological Survey of India? याद रखना, जब भी याद आएगा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का डायरेक्टर के बारे में, पहला डायरेक्टर जनरल कौन था ये आपको कोई पूछेगा तो आपको बताना है अलेक्जेंडर कनिंघम। ये कनिंघम, ये जो वर्ड है ये याद रख लो, अलेक्जेंडर तो कॉमन नाम है लेकिन ये कनिंघम याद रख लेना। कनिंघम मतलब पहला director general Archaeological Survey of India, ये ऐसे कनेक्ट कर सकते हो, इससे आपके दिमाग में छप जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है the Sanskrit text of Hitopadesha in German language. तो हितोपदेश जो है जर्मन लैंग्वेज में संस्कृत टेक्स्ट जो है उसको लाया गया था फ्रेडरिक मैक्स म्यूलर द्वारा। याद रख, म्यूलर याद रखो, म्यूलर याद रखोगे, संस्कृत टेक्स्ट याद रखना, संस्कृत, ठीक है, टेक्स्ट, संस्कृत टेक्स्ट को किसने लाया था, हितोपदेश, ये वर्ड याद रखना। हितोपदेश जब भी आया तो म्यूलर आ जाएगा, हितोपदेश मतलब म्यूलर, इस प्रकार से याद करते हैं। देखो देखो लिंक बनाते हैं, क्योंकि देखो ये सब्जेक्ट ऐसे ही याद किया जाता है, इसका कोई लॉजिक नहीं होता है, बस या तो आप याद कर लो या तो पूरा अच्छे तरीके से समझ लो, ठीक है। तीसरा question, which is the most important type of historical document of medieval time. Medieval time में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट्स कौन सा होता था, तो बखार होता था, याद रखना। Bakhar was the important type of historical document, ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये क्वेश्चन वन सेंटेंस वगैरह में भी पूछता है तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिशियल हो जाएगा, याद रहेगा, ठीक है, ठीक है, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखो भाऊ साहेबांची बखर, ठीक है ना, भाऊ सान, भाऊ साहेबांची बखार जो है वो डिस्क्राइब करता है बैटल ऑफ डैश, मतलब भाऊ साहेबांची जो बखार था उसमें किस बैटल के बारे में वर्णन किया था, तो याद रखना भाऊ साहेबांची बखार जब भी वर्ड आएगा तो पानीपत बैटल याद रखना, पानीपत लड़ाई हुई थी याद है आप लोग को, तो उसमें भाऊ साहेबांची बखार पानीपत का बैटल बताता है। Next, Bakhar can be divided into various types of except, यानी कि बखार जो है ये बहुत सारे कैटेगरीज में डिवाइड हो सकते हैं, किसको छोड़ के, तो बेसिकली इसका आंसर आ जाएगा मुगल एम्पायर, क्योंकि मुगल एम्पायर के बारे में बखार नहीं बताता है, बाकी हर चीज के बारे में बताता है, बायोग्राफी किंग्स के, राजाओं के बायोग्राफीज के बारे में बताता है, हमारे डायनेस्टी हिस्ट्री के बारे में बताता है, इवेंट्स के डिस्क्रिप्शन के बारे में बताता है, लेकिन मुगल एम्पायर के बारे में बखार नहीं बताता है, ये चीज ध्यान में रख लेना, ठीक है। Next question, the history of British India, the history of British India की बात करें वॉज रिटन बाय डैश, ठीक है, ब्रिटिश इंडिया जो था इसका हिस्ट्री जो था उसको किसने लिखा था, तो चार ऑप्शन है, John Marshall, Alexander Cunningham, James Mill, William Jones. तो याद रखना ब्रिटिश इंडिया का जो हिस्ट्री लिखा गया था वो जेम्स मिल द्वारा लिखा गया था, ये आपको याद रखना है, जेम्स मिल ने लिखा था history of medieval, sorry British India का हिस्ट्री, याद रखना James Mill. Next question, the five volumes of Cambridge history of India publish हुआ है, पाँच वॉल्यूम लिखा गया था कैम्ब्रिज हिस्ट्री का इंडिया के ऊपर, किसने लिखा था और कब लिखा था, याद रखना 1922 से 1937 में लिखा गया था ये चीज, 1922 1937, ऐसे याद रख लो। ब्रिटिश इंडिया का क्या नॉर्मली कैम्ब्रिज History लिखा गया था इंडिया के ऊपर। कैम्ब्रिज History याद रहेगा 37, 22 से 37 ऐसे याद रख लो, ठीक है, याद रहेगा। Next question, sir William Jones founded Asiatic Society in dash. William Jones ने एशियाटिक सोसाइटी की फाउंडेशन रखी थी, कब रखी थी और कहां रखी थी? कोलकाता में रखी थी, याद रखना। कोलकाता शहर याद रखना, एशियाटिक सोसाइटी हमेशा याद रखना, एशियाटिक सोसाइटी कोलकाता, इस प्रकार से लिंक बना लो और याद रख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौवां क्वेश्चन इस चैप्टर का, the book Indian War of Independence, ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा है। The book Indian War of Independence किसके द्वारा लिखी गई थी? तो वी सावरकर, याद रखना, विनायक दामोदर सावरकर। सावरकर जो थे जिनको काला पानी की सजा हुई थी, पता है आपको, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड में जेल में डाल दिया था। तो विनायक दामोदर सावरकर ने the Indian War of Independence ये बुक लिखी थी, बहुत फेमस बुक है, ठीक है। चलो next question, who was the editor of 50 volumes of the sacred books of the East. Sacred books, जब भी ये वर्ड दिमाग में आएगा जिसका 50 वॉल्यूम लिखा गया था उसको विलियम जोन्स द्वारा लिखा गया था, ये आपको ध्यान में रखना है। तो विलियम जोन्स ने सैक्रेड बुक लिखा था, विलियम जोन्स ने क्या लिखा था? सैक्रेड बुक, ऐसा दिमाग में बिठा लो, लिंक याद रहेगा, दिमाग आपका बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है दोस्तों, बस इसको इस तरीके से याद कर लेना, William Jones is equal to sacred book, William Jones is equal to sacred book, ऐसा याद कर लो। सैक्रेड बुक आया तो विलियम जोन्स को टिक करके आ जाओगे, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ अब आ जाते हैं अगले चैप्टर पे। तो ये था हमारा दूसरा चैप्टर का 10 क्वेश्चन, टोटल हमारे 20 क्वेश्चन हमने पढ़ लिए। देखो दोस्तों 20 क्वेश्चन बहुत होते हैं दोस्तों, इतना फास्ट लेके जा रहे हैं कि आपको ये वीडियो आपको इतना ज्यादा इफेक्टिव लगेगा दोस्तों, ऐसा कोई भी आपको ऐसा पढ़ाया नहीं होगा आज तक। हम आपके लिए History भी पढ़ा रहे हैं, क्योंकि नॉर्मली हर कोई लोग साइंस, हर कोई मैथ्स, तो हम साइंस और मैथ्स तो आपको दे ही रहे हैं। आप जानते हैं कि हम कंटिन्यूसली आपके लिए मेहनत कर रहे हैं और साइंस का और मैथ्स का LMR series, end game series, English grammar revision series और ऐसे कई सारी चीजें हम आपके लिए प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन हमने सोचा यार आपको क्यों ना History, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस जैसे सब्जेक्ट में भी अच्छी अच्छी चीजें बताएं। तो ऑलरेडी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने डिस्प्ले कर दिए हैं, मैथ्स के क्वेश्चन हमने बता दिए हैं आपके ज्योग्राफी के लिए, और अब हम MCQs भी लेकर आ गए हैं। तो आज History पढ़ रहे हैं, कल पॉलिटिकल साइंस पढ़ेंगे, ऐसे ज्योग्राफी भी पढ़ लेंगे और आपका पूरे सब्जेक्ट एसएसटी का MCQs भी पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो चलो आ जाते हैं चैप्टर नंबर 3 अप्लाइड History के ऊपर। तो Srishti Institute of Art and Design, Art Design and Technology, ये कहां पे है? याद रखना ये है बेंगलुरु में। कभी भी याद रखना, सृष्टि इंस्टीट्यूट पूछा आर्ट डिजाइन का या फिर टेक्नोलॉजी का, ये बेंगलुरु में आ जाता है, इसको याद रख लेना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is the mother of invention. मुझे बताओ इन्वेंशन यानी कि कोई भी चीज की खोज होती है तो वो क्यों होती है? लालच की वजह से होती है कि नीड की वजह से होती है, अपॉर्चुनिटी या फिर नॉलेज? ऑब्वियसली जब हमें जरूरत पड़ती है, नीड होती है, तब हम लोग कोई भी चीज की खोज करते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा नीड, ठीक है। Next question, the National Archives of India, तो याद रखना नेशनल आर्काइव्स ऑफ इंडिया, इसका जो लोकेशन है वो है न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली में नेशनल आर्काइव्स जो है इंडिया का मौजूद है। द इंडियन म्यूजियम जो एशियाटिक सोसाइटी, देखो एशियाटिक सोसाइटी आ गया, देखो एशियाटिक मैंने बताया था लिंक, एशियाटिक सोसाइटी जब भी आया तो कोलकाता को टिक करके आना, ठीक है, समझ में आ गया। तो एशियाटिक म्यूजियम कहाँ है एशियाटिक में? कोलकाता में, कोलकाता याद रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे है, the earliest museum in the world was discovered in the excavation of the city of dash. सबसे पहला म्यूजियम खोजा गया था पूरी दुनिया में, सबसे पहला म्यूजियम, अर्लीएस्ट म्यूजियम याद रखना, ये खोजा गया था। कौन से शहर को खोदा जा रहा था, कौन सा, which was discovered in the excavation of city of dash, कौन सा सिटी था वो? उर था, उर याद रखना, उर जो सिटी था, you are उर, तो उर नाम का जो सिटी था इसकी खुदाई के दौरान ही सबसे पहला म्यूजियम पाया गया था, ये याद रखना। Next question, the dash plateau in the district Satara also a part of the Western Ghat, तो कास प्लेट्यू याद रखना, सातारा जो, अ, डिस्ट्रिक्ट है आपका सातारा, सातारा में ये है the dash plateau in the district Satara is also a part of the Western Ghat. यहाँ पे, अ, मिस टाइप हो गया, स्पेस देना यहाँ पे रह गया, तो सातारा इज है यहाँ पे, ठीक है। Satara is a part of Western Ghat. तो सातारा जब भी आ गया, सातारा में कौन सा प्लेट्यू है? कास प्लेट्यू, याद रखना, कास प्लेट्यू सातारा, कास प्लेट्यू सातारा, इस प्रकार से याद रख लो, ठीक है, याद रहेगा। चलो next question, okay, ancient sites, building, artefacts, manuscripts, culture, dash type of cultural heritage. तो आपको मैंने बताया था, देखो दो टाइप होते हैं बेसिकली, एक होता है टेंजिबल, दूसरा होता है इनटेंजिबल। टेंजिबल में क्या आ जाता है ना, जितने भी टाइप के मटेरियल वाले चीजें होते हैं, मटेरियल वाले, टेंजिबल मतलब मटेरियल वाले, जैसे building, artefacts, manuscripts, culture, sites, ये सब टेंजिबल होता है। और इनटेंजिबल में मतलब ओरल आ जाता है, मतलब जो, अ, सोचा हुआ होता है, डांस फॉर्म होता है, राइटिंग्स होती है, वो सब आ जाता है ओरल इनटेंजिबल में। तो आपको याद रहेगा। तो यहाँ पे एंशिएंट जो क्वेश्चन पूछा है एंशिएंट साइट बिल्डिंग, तो ये एक मटेरियल है, तो मटेरियल हमेशा टेंजिबल होता है, याद रखना। तो tangible type of cultural heritage ये आ जाएगा, याद रहेगा। ओके, अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। अब यहाँ पे ओरल ट्रेडिशन आ गया, देखो तो oral tradition, custom, style of performing arts are dash type of cultural heritage. तो क्या आएगा, टेंजिबल आएगा कि इनटेंजिबल आएगा? ओरल ट्रेडिशन आ गया, इसका मतलब ये आ जाएगा इनटेंजिबल, इसका सही जवाब इनटेंजिबल, याद रहेगा दोस्तों, बहुत सिंपल है, याद रखना। अगला क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Earliest museum of the world was build by the princess of dash. याद रखना, जो सबसे पहला म्यूजियम खोजा गया था, मैंने बताया था आपको कौन से सिटी को खोजा गया था, उर। अभी इसके पहले के क्वेश्चंस में देखा उर नाम का सिटी था, उसके खुदाई में हमें मिला था सबसे पहला म्यूजियम, और उसको बनवाया गया था प्रिंसेस द्वारा। कौन सी महारानी थी? वो महारानी थी मेसोपोटामिया की, मेसोपोटामिया शहर की महारानी थी, याद रहेगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं, दसवां क्वेश्चन इस चैप्टर का, dash is considered as the mother of science and all subject. Science का और ऑल सब्जेक्ट का मदर किसको कहा जाता है? फिलोसॉफी को कहा जाता है, क्योंकि फिलोसॉफी से ही आइडियाज जनरेट होते हैं, चाहे वो साइंस हो, टेक्नोलॉजी हो या फिर बाकी सब्जेक्ट हो। तो याद रखना, सब सब्जेक्ट का जो मदर है वो कौन है? कौन है? फिलोसॉफी, याद रहेगा। चलो जाते हैं अगले चैप्टर की तरफ। तो ये था हमारा तीसरा चैप्टर दोस्तों। आप जानते हो चौथा चैप्टर हमें नहीं है, रिड्यूस का पार्ट है, रिड्यूस सिलेबस है, हमारे बोर्ड एग्जामिनेशन में नहीं आएगा। तो हम आ गए हैं पांचवें चैप्टर के ऊपर, जिसका नाम है मास मीडिया एंड हिस्ट्री। बेहतरीन चैप्टर है, बहुत सिंपल चैप्टर है, इजी चैप्टर है। कैसे याद रखना है देखो, television is an dash medium. Television में आप देख भी सकते हो और सुन भी सकते हो, यानी कि ये एक ऑडियो विजुअल है। ऑडियो मतलब आवाज भी सुनाई देता है, विजुअल मतलब हमें दिखाई भी देता है, तो ऑडियो विजुअल मीडियम है टेलीविजन, ठीक है। Next question, the first English newspaper in India was started by dash, यानी कि जो पहला इंग्लिश न्यूज़पेपर जो इंडिया में शुरुआत किया गया था, इसकी रचना, इसकी शुरुआत किसने की थी? जेम्स ऑगस्टस हिक्की ने। तो ये हिक्की वर्ड याद रख लो, ठीक है। हिक्की जो था, हिक्की, उसने पहला इंग्लिश न्यूज़पेपर इंडिया में शुरुआत किया था। हिक्की किसने? हिक्की ने, याद रखना, बस इतना याद रखो, हिक्की, अपने आप ऑप्शंस में से आंसर मिल जाएंगे। तो हिक्की ने पहला न्यूज़पेपर की शुरुआत की थी इंग्लिश वाला, ठीक है। Third question, dash a serial telecasted by the Doordarshan as a special place in the history of Indian television serial. तो इंडिया में कौन सा ऐसा सीरियल टेलीकास्ट किया गया था दूरदर्शन में? आपको पता है एक चैनल हुआ करता था पहले के टाइम पे दूरदर्शन, वहां पे एक स्पेशल मतलब स्पेशल एक तरीके से सीरियल टेलीकास्ट होता था। देखो शक्तिमान तो बहुत लेट आया, इनक्रेडिबल इंडिया तो बहुत बीच में आता था, रामायण बहुत पहले आता था, लेकिन उसके पहले भी एक सीरियल आता था जिसको बोलते थे भारत एक खोज। नया नया जब इंडिया आज़ाद हुआ था ना और इंडिया का जो सैटेलाइट्स वगैरह हुए थे और इंडिया का टीवी जर्नी शुरुआत हुई थी, तो भारत एक खोज बहुत फेमस सीरियल था, तो याद रखना। इसका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? भारत एक खोज, याद रखोगे, ठीक है। Next question, dash started the first monthly magazine in Marathi. Marathi में किसने शुरुआत किया था? इंग्लिश में था हिक्की ने शुरुआत किया था, मराठी में शुरुआत किया था बाल शास्त्री जाम्भेकर, याद रखना बाल शास्त्री जाम्भेकर, जिन्होंने मराठी मैगजीन की शुरुआत की थी इंडिया में, ठीक है। The Delhi Doordarshan centre was inaugurated by, Delhi में जो दूरदर्शन सेंटर खोला गया था उसका उद्घाटन किसने किया था? तो उस टाइम के जो प्रेसिडेंट थे, उस टाइम के जो हमारे देश के प्रेसिडेंट थे दोस्तों, उनका नाम क्या था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उन्होंने ही उद्घाटन किया था, ये चीज ध्यान में रखना। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने दिल्ली दूरदर्शन का इनॉग्रेशन किया था, ठीक है। Next question, the first English newspaper of India was printed on, तो किसने किया था वो तो हमने देखा हिक्की ने किया था, लेकिन कब प्रिंट किया गया था? तो 29 जनवरी 1780, ये, ये वर्ड याद रख लेना, 29 जनवरी 1780, बहुत पुरानी बात है दोस्तों। तो 29 जनवरी 1718, 29 जनवरी 1780 में इंग्लिश न्यूज़पेपर पहली बार इंडिया में प्रिंट किया गया था, याद रहेगा। अगला क्वेश्चन आ जाते हैं, seventh question, a newspaper name dash supported widow remarriage, मतलब कौन सा ऐसा न्यूज़पेपर था जिसमें जो विधवाएं होती थी, विडो, ठीक है ना, विडो पता है ना, जिसके हस्बैंड मर जाते हैं उसको विडो कहते हैं। तो विडो रीमैरिज जो है इसकी आ, मतलब सपोर्ट किसने की थी, कौन से न्यूज़पेपर ने की थी, उसको याद रखना इंदु प्रकाश। इंदु प्रकाश जो न्यूज़पेपर था उन्होंने विडो रीमैरिज कर सकते हैं ऐसा उन्होंने बताया था और उसको सपोर्ट भी किया था, याद रहेगा इंदु प्रकाश विडो रीमैरिज, ऐसा याद रख लो। Next question, whose birthday is celebrated as the पत्रकार दिन। पत्रकार दिन यानी journalist day you can say. Maharashtra में पत्रकार दिन किसके बर्थडे पे सेलिब्रेट किया जाता है और पेपर मैगजीन किसने लिखा था? मराठी मैगजीन लिखा गया था बाल शास्त्री जाम्बेकर द्वारा, तो उनके ही बर्थडे पे, उनके ही बर्थडे पे सेलिब्रेट किया जाएगा पत्रकार दिन, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा बाल शास्त्री जांभेकर, याद रखना, ठीक है, पत्रकार दिन यानी बाल शास्त्री जाम्बेकर। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाएगा यहाँ पे, Dnyandev printed on the map of the Asia, यानी कि जो ज्ञानदेव थे उन्होंने हमारे मैप एशिया का, एशिया का जो मैप है दोस्तों उसको प्रिंट किया था, याद रखना ये कब की बात है, ऐसा बोला है, तो इन्होंने प्रिंट किया था 1842 में। सोचो यार बाहर देश वाले यार खोजते रह गए, हम इंडियन बहुत स्मार्ट थे। तो ज्ञानदेव जो थे उन्होंने 1842 में ही एशिया का मैप बना दिया था, जो कि सबसे पहली बार ऐसा हुआ था। तो 1842 में उन्होंने एशिया का मैप बना दिया था, याद रखना। एशिया का मैप कब बना था? 1842, याद रखोगे। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, टेंथ क्वेश्चन इस चैप्टर का आखिरी क्वेश्चन जो कि है, dash actor played Pandit Nehru role in Bharat Ek Khoj. जैसे मैंने बोला भारत आजाद हुआ था तो एक सीरियल आता था भारत एक खोज। अब ये भारत एक खोज में पंडित जवाहरलाल नेहरू जो कि हमारे देश के पहले प्राइम मिनिस्टर थे, उनका एक बहुत बड़ा रोल किया गया था। तो उनका एक्टिंग किसने किया था? तो देखो अमिताभ बच्चन नए जमाने के एक्टर है, दिलीप कुमार भी उस टाइम के नहीं थे, मुकेश खन्ना भी शक्तिमान वगैरह में थे, लेकिन उस टाइम पे एक बहुत पुराने एक्टर थे जिनका नाम था रोशन सेठ। ये उस टाइम पे उन्होंने पंडित जवाहरलाल नेहरू का रोल किया था, याद रखना रोशन सेठ ने पंडित नेहरू का रोल किया था भारत एक खोज सीरियल में। तो ये था दोस्तों हमारा चैप्टर नंबर फाइव, ठीक है, कंप्लीट होता है। अब आप देखोगे चैप्टर नंबर सिक्स भी हमें नहीं आएगा, रिड्यूस सिलेबस का हिस्सा है, इसीलिए हम चैप्टर नंबर सेवन पे आ गए हैं। तो chapter number seven sports and history, बहुत फेमस, बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर स्पोर्ट्स के बारे में है, हिस्ट्री के बारे में है। तो चलो इसको भी पढ़ते हैं फटाफट से, देखते हैं इसमें क्या-क्या क्वेश्चंस MCQs में पूछा जा सकता है, ठीक है। तो first question is given here, that is the ancient event of Olympic competition used to be held at. तो एंशिएंट इवेंट, सबसे पुराना ओलंपिक कंपटीशन कहां होता है? ग्रीस में, याद रखना, ओलंपिया नाम में ही देखो, इसीलिए इसका नाम ओलंपिक पड़ा। तो ओलंपिया जो ग्रीस में है वहां पे सबसे पुराना ओलंपिक का कंपटीशन हुआ था, ओलंपिया ग्रीस, याद रखना, O for Olympia, O for Olympic, याद रखना, ग्रीस में है, ठीक है। Second question, the wooden dolls made in Maharashtra और नोन एज डैश, यानी कि जो लकड़ियों की जो गुड़िया होती है ना, डॉल्स जो होती है, वो महाराष्ट्र में बनाया जाता है अलग-अलग कारीगर द्वारा, तो उसको क्या कहते हैं? उसको बोलते हैं थाकी। क्या बोलते हैं? थाकी, ओ थाकी, ऐसा, ठीक है, थाकी याद रखना, तो थाकी थाकी बोलते हैं इसको, ठीक है, याद रहेगा, ओके। तो ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन पे जाते हैं जो कि है the ancient Indian literature and epics mention various games such as dash, यानी कि जो हमारा पुराना इंडियन लिटरेचर है और हमारी जो गाथाएं हैं, एपिक्स जो है, जो मेंशन किए जाते हैं, वो किस गेम के बारे में बताता है? तो जनरली हमारा सबसे पुराना खेल है कुश्ती, रेसलिंग बोलते हैं। कुश्ती आपको पता है, कुश्ती आपस में लड़ाई करते हैं, रेसलिंग होता है। तो wrestling is the ancient Indian literature games होता है, याद रखना, ठीक है। ये क्रिकेट, फुटबॉल, कबड्डी, ये सब नए जमाने का गेम है, लेकिन सबसे पुराना गेम कुश्ती था, आपस में लोग लड़ते थे, ठीक है, ओके। चौथा question, Indian games include except, या भी इंडोर गेम जो होते हैं ना, इंडोर मतलब अंदर गेम खेलने वाले, यानी कि अगर हम घर में रह के किसी अंदर की तरफ खेल रहे हैं तो उसको इंडोर गेम बोलते हैं, बाहर मैदान में खेल रहे हैं उसको आउटडोर गेम बोलते हैं। तो इसमें से कौन सा इंडोर गेम नहीं है? तो चेस हम घर में खेल सकते हैं, लूडो घर में खेल सकते हैं, कैरम खेल सकते हैं, लेकिन कबड्डी घर में नहीं खेल सकते, इसके लिए इसका आंसर हो जाएगा कबड्डी, ये एक इंडोर गेम नहीं है, याद रखना। Next question, which game is not a Indian game, यानी इसमें से कौन सा ऐसा गेम है जो इंडियन नहीं है? लंगड़ी इंडियन गेम है, खो खो हमने बनाया इंडियन गेम है, कबड्डी भी हमने बनाया इंडियन गेम है, लेकिन क्रिकेट हमारा गेम नहीं है। क्रिकेट को ब्रिटिश ने बनाया था, इंग्लैंड वाले ने बनाया था, वो लोग का, वो लोग का क्या है, राष्ट्रीय गेम है, मतलब नेशनल गेम है। तो क्रिकेट हमारा गेम नहीं है, क्रिकेट हम पसंद बहुत करते हैं लेकिन हमारा गेम नहीं है, तो क्रिकेट इसका आंसर हो जाएगा, cricket is not a Indian game, ठीक है। Next question, among outdoor games which game is popular all over the world, मतलब पूरे देश में सबसे ज्यादा फेमस गेम आउटडोर में कौन सा है, ये ऑप्शंस में से बताना, नहीं तो आप क्रिकेट क्रिकेट बोलने लगोगे फुटबॉल फुटबॉल, ये ऑप्शंस में देखो तो लंगड़ी तो फेमस नहीं है, खो खो भी उतना फेमस नहीं है, टेबल टेनिस भी उतना फेमस नहीं है, लेकिन रनिंग रेस बहुत होता है। यूसेन बोल्ट का नाम सुना होगा ना, सबसे फास्टेस्ट रनर, तो रनिंग रेस बहुत ज्यादा फेमस गेम है पूरे वर्ल्ड में, ये ऑप्शंस में से, ठीक है। चलो next question, which game is the adventurous game, इसमें से कौन सा एडवेंचरस गेम है जिसको करने में काफी ज्यादा एडवेंचर होता है? तो क्रिकेट नॉर्मल एडवेंचर नहीं है, गोल्फ भी एडवेंचर नहीं है, पोलो भी एडवेंचर नहीं है, लेकिन आइस हॉकी, आइस मतलब बर्फ में हॉकी खेलना यार कितना एडवेंचरस लगेगा, तो इसका आंसर हो जाएगा आइस हॉकी, जो कि है एडवेंचरस गेम।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आ जाओगे, which games is the most popular in India. हमारे देश में, इंडिया में कौन सा गेम ज्यादा पॉपुलर है बताओ मुझे। तो सबसे ज्यादा पॉपुलर एक तो क्रिकेट हो जाएगा और दूसरा है हॉकी, क्योंकि हमारा नेशनल गेम है। तो option number C is the correct answer, hockey and cricket is the most popular game in India and सबसे ज्यादा खेलने वाला, गली गली में बच्चा बच्चा क्रिकेट खेलता है दोस्तों, ये आप जानते हो, इसीलिए सबसे फेमस गेम क्या है, हॉकी एंड क्रिकेट, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं, नौवां question, Major Dhyanchand is an expert player. याद रखना मेजर ध्यानचंद, ये जब भी बात आती है तो हमें एक ही वर्ड याद आता है, हॉकी। तो हॉकी का कैपिटल, सॉरी वो कैप्टन थे, बहुत ही फेमस खिलाड़ी, बहुत ही महान खिलाड़ी, और जब भी हम लोग हॉकी की बात करते हैं तो मेजर ध्यानचंद का नाम जरूर आता है, इसके लिए उसका आंसर हो जाएगा हॉकी, ये एक्सपर्ट प्लेयर थे मेजर ध्यानचंद। दसवां क्वेश्चन इस चैप्टर का जो कि है national sports day is celebrated on dash, यानी कि नेशनल स्पोर्ट्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो उसका आंसर है 29 अगस्त, याद रख लेना 29 अगस्त, 29 अगस्त को नेशनल स्पोर्ट्स डे सेलिब्रेट किया जाता है। क्या? 29 अगस्त नेशनल स्पोर्ट्स डे, ऐसे याद रख लो, ठीक है। ये हो गया हमारा सातवां चैप्टर भी कंप्लीट। अब आ जाते हैं सेकंड लास्ट चैप्टर, आठवां चैप्टर है जिसका नाम है दोस्तों chapter number eight, tourism and history. बहुत मजेदार चैप्टर, काफी सिंपल चैप्टर है और इसमें MCQs थोड़े कम है। देखो थॉमस कुक जो थे एस्टाब्लिश किया था उन्होंने ट्रैवल एजेंसी, और क्या बेच के किया था, सेलिंग डैश, क्या बेच के किया था, हमेशा याद रखना टूरिस्ट, ठीक है। उन्होंने ट्रैवल एजेंसी, और ऑब्वियसली याद रहेगा ट्रैवल एजेंसी की जब भी बात आए तो ट्रैवल किसको कराते हैं, टूरिस्ट लोग को ही ट्रैवल करवाते हैं, तो ट्रैवल एजेंसी उन्होंने खोला था ताकि वो ट्रैवल टूरिस्ट लोग को यहाँ पे घुमा सके। तो थॉमस कुक याद रखना, ट्रैवल एजेंसी की जब भी बात आ जाएगी तो टूरिस्ट वर्ड याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भिलार, भिलार क्या है, Bhilar is known as the village of dash. तो भिलार एक ऐसा गांव है जिसको विलेज ऑफ बुक्स कहा जाता है, ठीक है, याद रखना, ये मैंने चैप्टर में भी पढ़ाया हुआ है। तो village of books is also known as Bhilar, या फिर Bhilar is known as the village of books, याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन सिक्सटींथ सेंचुरी, क्या बोल रहा है, in sixteenth century dash was a famous cartographer. तो कौन ऐसे व्यक्ति थे सिक्सटींथ सेंचुरी में जो फेमस कार्टोग्राफर थे, इसका आंसर याद रखना ग्रिगारस, सॉरी गेरार्डस मर्केटर, ठीक है, गेरार्डस मर्काटर, ये याद रख लेना, स्पेलिंग बहुत डिफिकल्ट है, मर्काटर याद रखोगे तो कार्टोग्राफर जब भी वर्ड याद आ, कार्टोग्राफर, कार्टोग्राफर कभी भी दिखेगा तो मर्काटर याद रखना। देखो नाम सिमिलर है ना, कार्टो कार्टर, कार्टो कार्टर याद रखना। तो कार्टोग्राफर ये मर्काटर, इस प्रकार से आप आंसर लिख सकते हो, याद रहेगा, ठीक है। अब आ जाते हैं आखिरी चैप्टर, इसके अंदर हेरिटेज मैनेजमेंट का नौवां चैप्टर है, आखिरी चैप्टर हिस्ट्री का, और इसमें भी चार से पांच इंपॉर्टेंट MCQs है, इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले लूरी म्यूजियम जो है has in its collection a claim painting of dash by Leonardo Vinci. तो आपको पता है लियोनार्डो डा विंसी ने एक बहुत ही फेमस पेंटिंग बनाई थी मोनालिसा की, तो ये तो आपको आंसर डायरेक्ट याद हो जाएगा, मोनालिसा लियोनार्डो डा विंसी, ठीक है। Next question, dash at Kolkata is the first museum, पहला म्यूजियम था हमारे देश का, याद रखना।
फर्स्ट म्यूजियम जो था वो था इंडियन म्यूजियम, याद रखना हमारे देश का पहला म्यूजियम इंडियन म्यूजियम था, वो आपको याद रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, 10 वॉल्यूम्स ऑफ भारतीय संस्कृति कोश was edited and published by. 10 volume लिखा गया था भारतीय संस्कृति कोश का, उसको एडिट किया था और पब्लिश किया था किसके द्वारा? महादेव शास्त्री जोशी। ये मैंने चैप्टर पढ़ाते टाइम ही बताया था, महादेव शास्त्री जोशी जो थे उन्होंने 10 किताब लिखी थी भारतीय संस्कृति कोश का, याद रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। अगला question, dash prepare during the reign of dash, reign of Chhatrapati Shivaji Maharaj are important books of middle period. तो छत्रपति शिवाजी महाराज के टाइम पे ही जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बुक्स थे मिडल पीरियड के वो क्या थे? राज्य व्यवहार कोश, यानी क्योंकि उस टाइम पे राज्य व्यवहार जो था वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज था कि आप किस प्रकार राज्य तरीके से व्यवहार करते हो लोगों के साथ, तो राज्य व्यवहार यानी कि राज्य का पालन कैसे करना चाहिए वो बुक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था छत्रपति शिवाजी महाराज के टाइम का। तो याद रखना Rajya Vyavahar Kosh was the most important books in the period of the Shivaji Maharaj in the medieval period, याद रहेगा। आखिरी question for today, that is dash is the most famous library in Thanjavur Tamil Nadu. Thanjavur Tamil Nadu में एक बहुत ही फेमस लाइब्रेरी है जिसका नाम है सरस्वती महल ग्रंथालय, याद रखना सरस्वती महल ग्रंथालय तमिलनाडु थंजावुर, याद रखना ये चीज, थंजावुर की बात आई, लाइब्रेरी की बात आई, तमिलनाडु की बात आई, तो सरस्वती महल ग्रंथालय ये वर्ड आपको ध्यान में रहना चाहिए। और यही था दोस्तों हमारा टोटल आज का यहाँ पे पांचवा MCQs इस चैप्टर का, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये जो टोटल MCQ से समाप्त होता है। ऑल द वेरी बेस्ट अपनी तरफ से मैं बोलना चाहूंगा, आज मैंने टोटल 80 MCQs आपको करा दिए हैं, ऑलमोस्ट अप्रॉक्सीमेटली 78 है, 78 से 80 मैंने MCQs करा दिए। और ये उम्मीद करता हूं अगर आप ये बच्चा, अगर कोई बच्चा आप में से ये पूरा MCQs अगर देख लेता है और उसके दिमाग में ये 80 MCQs छपे रहेंगे ना, कोई बड़ी, बड़ी बात नहीं है। एक बार खाली ये वीडियो आपको देख लेंगे तो आधा से ज्यादा आंसर तो आपको वैसे ही लर्न हो गया होगा, क्योंकि मैंने आपको ट्रिक बता दिया कि किससे किसको कनेक्ट करना है, लिंक कैसे कनेक्ट करना है, दिमाग में छपा हुआ रहेगा। तो इसमें से कोई भी आंसर्स या फिर कोई भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछेगा उसके चार ऑप्शंस दिए रहेंगे, तो ऑप्शंस को देख के ही आपको आंसर समझ में आ जाएगा कि हाँ this is the correct answer. और उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको बहुत ज्यादा हेल्प किया होगा। तो इसी प्रकार हमने जो History का बनाया है, तो क्या आप लोग को ऐसा पॉलिटिकल साइंस का और ज्योग्राफी का इसी प्रकार क्या आपको MCQs चाहिए क्या? प्लीज हमें इस वीडियो के कॉमेंट बॉक्स में जरूर से कॉमेंट करके बताना। अगर आप कॉमेंट ज्यादा करोगे तो डेफिनेटली मैं जल्द से जल्द पॉलिटिकल साइंस का और ज्योग्राफी का भी इसी प्रकार सब चैप्टर्स का MCQs, मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs बना दूंगा, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके उतना शेयर करो, क्योंकि ये वीडियो मैं चाहता हूं कि बहुत यूनिक वीडियो आज तक किसी ने नहीं बनाया ऐसा वीडियो, तो मैं चाहता हूं कि ये वीडियो को जितना हो सके शेयर करो, आग लगा दो मार्केट में ये शेयर करके, जितना हो सके शेयर करना, हर बच्चे के पास ये वीडियो पहुंचना चाहिए दोस्तों। तो please share to the maximum people. First time हमारे चैनल पे आए हो, अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.